नमस्ते डियर फ्रेंड्स एंड वेलकम तु सिविल सर्विसेज डीम दोस्तों यह है UPSC मेंस एकजाम 2021 का निबंद का पेपर ठीक है तो UPSC ने निबंद का पेपर हो चुका है और इसमें कैसे कैसे कोश्चन पूछे गए यह हम लोग यहाँ पर देखेंगे ठीक है जी और अ तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो चलिए देखते हैं और आगे बढ़ने से पहले जो लोग नए लोग हैं और आगे इस परिक्षा में आना चाहते तो उनको कुछ वर्ड लिमिट होती एक हजार से बारासो सब्दों के बीच में हर एक निवन आपको लिखना है तो यहां सेक्षन ए और सेक्षन बी दो सेक्षन दिये गए हैं सेक्षन ए में चार निवन दिये गए और सेक्षन बी में भी चार निवन दिये गए तो सेक्षन एसे आपको ए कु twisting section होता था और एक होता है जो किसी समस्य किसी मुद्धे पर पूछता जैसे कि विम्य महिलाओं की समस्याओं से महिलाओं को दॉचा जाता अभी तक ठीक है या तो परया बनके किसी मुद्धे पर आपको निबंद देखने को मिलता था या फिर विघ्यान प्रोधयोगी के मुद्धे पर आपको निबंद देखने को मिलता रहा था इस वार उ Geh यहां पर आठ निवंद जो की दिये गए हैं उस सब फिलोसिपिकल है ठीक है तो यह थोड़ी सी चौकाने वाली बात है तो होता क्या निवंद का पेपर बहुत सारे लोग हलके में लेते हैं तो निवंद अब देखो यह पेपर तो हो गया अभी समें तो कुछ किया नहीं जा होता है और इसको उतनी ही रेस्पेक्ट देनी है जितनी जीएस वन टू थी फॉर जैसे जो की धायड़ा सो नंबर के होते हैं ठीक है उनमें हम लोग बहुत मेहनत करते हैं लेकिन निवंद को उतना टाइम देते हैं यह सिर्फ कोटेशन वगर एक जगा नोट करके रखते ह लिए जो बाद में दो-चार दिन में ट्यार कर लेंगे ऐसा नहीं करना है आपको तो निवंद की त्यारी कैसे करनी यह जब भी अप पर तयार करें तो जब भी आप जीएस फोर्त विपर त्यार करें ठीक है जीस का फोर्थ पिपर जो की इथिक्स का पर होता है इसकी तैय कज वह लिया लिख जैसे कि आ पड़ोगी उसके लिए निउस पेपर त्यार करोगे तो वह तो हर को होएं समस्य की विख्यान प्रद्वक से नियां कि यह क्या लिख को घोत तो उस को आप जिए फॉर्थ का पेपर जब आ तेयार करो तो उसके साथ में आपको ये भी ध्यान में सखना है कि हमें निवंद का पिपर भी देना है ठीक है और दूसरी इंपोर्टेंट बाद यह निवन के पिपर को हलके में ना लेने की कि इसमें वहुत वैरिएशन आपको पर में भी होता है किषी को 90 नबर भी मिला होगा कोई 145 वाला भी होगा 150 वाला भी होगा ठीक है इसके लाबा एक और पेपर जो अप रोता है उसमें भी यह हाल है कि किसी को 240 नमबर भी आ रहा होगा और कोई ऐसा होगा जिसको 350 मिला होगा जैसे कि mathematics optional हो गया यह literature हो गया किसी language का तो यह जो 1000 नंबर की यहां पर दिया गया है न इसे वाला GS fourth और optional paper यह 1000 marks हैं इनको आपको priority में रखना है प्रातिमिक्ता देनी है GS 123 इसके अलावा तो वो तो आप करोगे ही लेकिन जो marks का variation है वो इन में सबसे ज़्यादा अगर थोड़ी सी मेनत कर और ज्यादा कर लोगे तो और ज्यादा marks बढ़ने की समामना रहती है GS 123 में यह है कि आप कितनी भी मेनत कर लो एक निश्ची सीमा से ज्यादा marks नहीं गेन कर सकते हो ठीक है तो यह वद आपको ध्यान में रखनी है थोड़ी सी तो चली अब देख लेते हैं कि कैसे कैसे निवन्द यहाँ पर पूछे गए तो जैसा कि section A में चार्ण निवन्द दिये गए है section B में चार्ण निवन्द दिये गए हर एक section से आपको एक एक निवन्द लिखना है तो जो पहला है आत्म संधान की प्रक्रिया अब तकनीकी रुप से वाहस रुतों को सौंप दी गई है यानि the process of self discovery has now been technologically outsourced ठीक है यह निवन्द लिखा के answer की तरह है नहीं लिखना आपको निवन्द की तरह है टीट करना बस इतना ध्यान में रखना है ठीक है इसके अलावा उन लोगों को बहुत ज़्यादा लाब मिलेगा जो लोग बहुत दुनियावी कितावे जिनकी पढ़ने के आदत रही है जैसे कि कुछ लोग रहते है हैं वो सिर्फ इस्कूली और कॉलेज के जो बुक्स होते हैं बस उतनी पढ़ते हैं और कुछ लोग आते हैं वो दुनियादारी सब पढ़ते रहते हैं ठीक है उनको बहुत लाब मिले यहां पर इसके लाब यह अगला जो है कि आपकी मेरे बारे में धारणा आपकी सोच द पर कि भृतिकता माया है ठीक है तो ऐसे नेवन्द पूचेंगे अगला है चौता वाला सत ही इधार्त है और यथार्त ही सत है यानि दर जियल इस रिशनल एंड रेशनल इस रियल ठीक तो यह चौता वाला लिखा जा सकता है अगर कोई कहा कि कॉन से लिकना या फिर पहला पाला भी लिखा जा सकता था खेर सब तो बिल्कुल बीसे जैसे ने कि बाली और सुग्री बाली बात होगे बिल्कुल एक जैसे ही सब दिख रहे हैं तो सेक्षन बी से भी आपको एक ही करना कोई यहां पर पूछा गया है कि पालना जुलाने वाले हातों में ही संसार की बाग प्राता है पहली वार एक त्रासदी के रूप में दूसरी वार एक प्रहसन के रूप में ठीक है फिर लास्ट वाला है कि सरबोत्तम कारे प्रणाली से बेहतर कारे प्रणालियां भी होती है ठीक है तो यह वाला लिखा जा सकता था ठीक है दोस्तों तो इसकी PDF है आप जो है झाल